YouTube channel Yogoda academy में आपका स्वागत है। पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था कि घड़ी की सुइयों के बीच में कोण किस तरह से निकाला जाता है। उसमें हम एक ट्रिक की हेल्प से बता चुके हैं कि कोण निकालने का क्या तरीका है। आज हम उसी को आगे बढ़ाते हुए कुछ उसमें चीज़ें हैं कोण निकालने में जो बहुत ही आसान कर सकती हैं हमारे क्वेश्चनों को सोल्व करना। आइए देख लेते हैं, पहले कुछ रिवीजन करते हैं उसका जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था। हमारा टाइम है पाँच बजकर बाईस मिनट। पाँच बजकर बाईस मिनट पर हमें घड़ी की घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में कोण निकालना है। वही हमारी ट्रिक है, उसका हम इस्तेमाल करते हैं। पाँच को हम ऐसा का ऐसा ही लिख लेते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो हमारे मिनट है उन मिनट का हम दो गुना कर देते हैं। मिनट का दो गुना चवालीस, एक अंक छोड़कर दशमलव लगाते हैं, चार दशमलव चार। इन दोनों का फिर हम अंतर करेंगे। पाँच में से चार दशमलव चार घटाने के बाद बचता है आपका जीरो दशमलव छः। ये पाँच प्लस का है, चार दशमलव चार माइनस का है, इसलिए जीरो दशमलव छः होगा प्लस का। फिर मल्टीप्लाई होती है तीस से, तीस से गुना होगी। तीस से गुना करने के बाद आपका आता है अट्ठारह दशमलव जीरो, मतलब अट्ठारह। मिनट की फिर करते हैं आधी, बाईस का आधा करने के बाद बचता है हमारा ग्यारह, ग्यारह बचता है। और ये चिन्ह हमारा प्लस का है, इसलिए हम इन्हें जोड़ देते हैं। जोड़ने के बाद हमारा Angle बनता है 29 डिग्री, उनतीस डिग्री का Angle बनता है। ये हमारा वो एग्जाम्पल है जिसमें यहाँ पर जो संख्या बचती है वो प्लस की है, तो जोड़ लेते हैं। देखिए कुछ माइनस के जो हमने कल भी समझाए थे, कुछ एग्जाम्पल और देख लेते हैं। टाइम है हमारा दो बजकर चौबीस मिनट। घंटे वाली सुई की पोजीशन दो पर है और मिनट वाली सुई चौबीस मिनट है, इसलिए उसकी पोजीशन देखेंगे हम। उसकी पोजीशन देखने के लिए हम क्या करते हैं, चौबीस के दुगने अड़तालीस और एक अंक छोड़कर हमने दशमलव लगाई तो चार दशमलव आठ पर, और ये दो है, इसको ऐसा का ऐसा ही लिखते हैं। इन दोनों का हम देख लेते हैं अंतर। चार दशमलव आठ इसमें बड़ी संख्या है और दो छोटी संख्या है। चार दशमलव आठ में से दो घटाने के बाद हमारा बचता है दो दशमलव आठ, दो दशमलव आठ बचता है। मल्टीप्लाई फिर हम करते हैं तीस से, तीस से मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा बनता है एट्टी फोर पॉइंट जीरो, चौरासी दशमलव जीरो। मिनट के फिर करते हैं आधे, चौबीस के आधे करने के बाद हमारा बचता है बारह। और ये हमारी संख्या चूँकि चार दशमलव आठ माइनस का है और दो प्लस का है, इसलिए माइनस की बचती है, तो यहाँ पर हम इसे घटाएंगे। घटाने के बाद हमारा आंसर आता है चार में से दो घटाने के बाद दो, आठ में से एक घटाने के बाद सात। सेवेंटी टू डिग्री का हमारा Angle आएगा दो बजकर चौबीस मिनट पर घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में। अब एक चीज़ देखिएगा जो हमें बतानी थी, जिसके बारे में हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस किया था, किसी भी समय पर घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में दो कोण बनते हैं। टाइम देखिएगा, मान लो आपका टाइम है तीन बजकर दस मिनट, तीन बजकर दस मिनट, तीन बजकर दस मिनट का टाइम है। घड़ी से समझिएगा इसको, तीन बजकर दस मिनट, घड़ी बना दस ग्यारह बारह, तीन बजकर दस मिनट का मतलब है कि हमारी जो घंटे वाली सुई है वो तीन से थोड़ा आगे होगी और मिनट वाली सुई हमारी दो पर होगी। तो यहाँ पर दो Angle बनते हैं, एक Angle ये वाला है और दूसरा Angle ये वाला है, बड़े वाला। एक छोटे वाला Angle है, एक बड़े वाला Angle है। ट्रिक की हेल्प से जो हम Angle निकालते हैं उसमें बड़ा भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है। अब यहाँ पर हम Angle निकालते हैं तीन बजकर दस मिनट पे। तीन को ऐसा कैसा ही लिखते हैं, दस का मतलब है दो, सुई कहाँ पर है मिनट वाली, दो पर, दोनों का हम करेंगे अंतर, अंतर हमारा आता है एक और वो आता है प्लस का। अब हम गुणा करते हैं तीस से, तीस से गुणा करने के बाद आता है हमारा तीस, मिनट का कर देते हैं आधा, दस का आधा करने पर आता है पाँच, ये प्लस का है इसलिए हम जोड़ देते हैं। थर्टी फाइव डिग्री का Angle आता है, पैंतीस डिग्री का Angle आता है ये वाला। पर ये Angle अगर हमें निकालना हो तो कब निकालेंगे, कब इसे देना होगा? ये तब देना होगा अगर वो एग्ज़ाम में पूछता है बड़े वाला कोण, बड़े वाला कोण या परावर्ती कोण, परावर्ती कोण, रिफ्लेक्सिव Angle, रिफ्लेक्सिव Angle या परावर्ती कोण अगर निकालना हो तब हम क्या करते हैं, तीन सौ साठ में से जो हमारा छोटा Angle होता है उसे हम घटा देते हैं। तीन सौ साठ में से घटाने के बाद यहाँ पर बचेगा आपका तीन सौ पच्चीस डिग्री। बड़े वाला Angle तीन सौ पच्चीस डिग्री का होगा। अगर वो एग्ज़ाम में पूछता है कि बड़े वाला Angle या परावर्ती कोण बताइएगा, तब हम क्या करते हैं कि अगर हमारा आंसर एक सौ अस्सी से कम आता है, एक सौ अस्सी से कम आता है, ये पैंतीस है तो एक सौ अस्सी से कम है। अगर हमारा आंसर एक सौ अस्सी से कम आता है तब हम क्या करते हैं, तीन सौ साठ में से उस Angle को घटा देते हैं, तब जो Angle निकलेगा वो होगा परावर्ती कोण, परावर्ती कोण या रिफ्लेक्सिव Angle या फिर बड़े वाला कोण, ये तभी निकालेंगे अगर स्पेशली वो क्वेश्चन में लिखता है कि परावर्ती कोण या फिर बड़े वाला कोण बताइए, अदरवाइज आपको आंसर देना होगा छोटे वाला, छोटे वाला आंसर देना होगा। कुछ क्वेश्चन हमारे ऐसे हैं जिसमें ऑटोमेटिकली बड़े वाला आंसर आता है, तब अगर वो एग्ज़ाम में मेंशन नहीं करता है कि बड़े वाला Angle बताना है, तब हमें छोटे वाला Angle निकालना होगा, ठीक इसी तरह से 360 में से घटाकर। इसका एक एग्जाम्पल देखिए, एक बजकर पचास मिनट, एक बजकर पचास मिनट पर घड़ी की घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में कोण निकालना है। कैसे निकालेंगे, ट्रिक हमारी वही है, एक को हम ऐसा कैसा ही लिख लेते हैं और 50 का मतलब है कि हमारी मिनट वाली सुई है 10 पर, दोनों का अंतर करेंगे, अंतर हमारा आता है 9, 9 अंतर आता है और वो है हमारा माइनस का। गुना हम करेंगे 30 से, 30 की और 9 की गुना करने के बाद आता है हमारा 270। 50 के करते हैं मिनट के आधे, कितनी होती है हमारी 25 मिनट, और 25 मिनट हमें इसमें से घटानी होगी, वो बनती है हमारी 245। हमारा Angle आता है 245 डिग्री का। पर जैसा हमने बताया था कि अगर Angle 180 से बड़ा आता है, Angle 180 से बड़ा आता है और उसने बड़ा Angle नहीं पूछा है, तब हम क्या करेंगे, छोटा Angle निकालेंगे। पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, हमारा Angle छोटा था, पर अगर उसने पूछा है बड़ा Angle, तब 360 में से छोटा घटा के बड़ा निकालेंगे। अगर उसने पूछा है छोटा Angle और Angle आया हमारा 180 से बड़ा, तब हम इसे 360 में से घटा देंगे और छोटा Angle निकाल लेंगे। 360 में से घटाइए इसे, 360 में से 245 घटाइए, 5 1 1, 115 डिग्री का हमारा Angle बनेगा छोटे वाला। अगर एग्ज़ाम में स्पेशली पूछता है कि छोटे वाला Angle बताइए या फिर कुछ भी नहीं देता है, तब भी हमें छोटे वाला Angle ही देना है। अगर पूछता है बड़े वाला Angle बताइए या परावर्ती Angle बताइए, परावर्ती कोण रिफ्लेक्सिव Angle बताइए, तब हम क्या करेंगे, 360 में से छोटे वाले को घटाकर बड़े वाला आंसर निकाल सकते हैं। कुछ और एग्जाम्पल देखिए जिससे हमें ये जो टॉपिक है अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। मान लीजिएगा कि हमारा टाइम है तीन बजे, तीन बजे, तीन बजे हमें घड़ी की घंटे और मिनट वाली सुई के बीच का कोण निकालना है। क्या करेंगे हम, तीन एज it is लिखेंगे। जीरो का मतलब सुई हमारी बारह पर है, पर उसे मेंशन हम जीरो ही करते हैं। तीन में से जीरो घटाने के बाद तीन बचेगा, तीस से गुना करेंगे, तीस से गुना करने के बाद आता है हमारा नब्बे, नाइन्टी आता है। जीरो हमारी मिनट है, इनकी आधी भी जीरो ही होगी, दोगुनी भी जीरो ही होगी, जीरो का कुछ आधा तिहाई चौथाई कुछ नहीं होता है। इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, अगर हम जीरो इसमें जोड़ें भी तब भी हमारा नाइन्टी डिग्री Angle होगा। ये हमारा आंसर है। तो क्या समझे, इसे देखिएगा ध्यान से, तीन बजे नब्बे डिग्री। अगर इसी तरह का कुछ और हमारे पास में क्वेश्चन हो, जैसे दो बजे, दो बजे का सेम यही तरीका है। क्या करेंगे हम, दो को एज it is उतार लेते हैं, जीरो, दो में से जीरो घटाने के बाद दो, तीस से मल्टीप्लाई कितना आता है साठ, जीरो का आधा फिर जीरो जोड़िएगा, जीरो का आधा फिर जीरो जोड़िएगा, कितना आता है साठ डिग्री आंसर। अब देखिए सिंपल सी बात है कि तीन बजे अगर हमें निकालना है तो तीन को तीस से मल्टीप्लाई करने पर नब्बे आता है। ऐसे ही दो बजे अगर हमें निकालना है तो तीस से मल्टीप्लाई करने पर साठ आता है। मतलब सिंपली ये हम निकाल सकते हैं कि अगर हमारे क्वेश्चन कुछ इस तरह से हों कि हमें आंसर निकालना हो एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे, पाँच बजे, एक बजे, दो बजे, आठ बजे, नौ बजे और इसी तरह से, तो हम क्या करते हैं, सीधा डायरेक्ट जितने बजे पूछा है उसे तीस से गुणा करते हैं। तीस डिग्री होगा एक बजे घंटे और मिनट वाले सुई के बीच में। दो बजे दो गुना तीस साठ डिग्री होगा। तीन बजे तीन गुना तीस नब्बे डिग्री होगा। चार बजे चार गुना तीस एक सौ बीस डिग्री। पाँच बजे पाँच गुना तीस एक सौ पचास डिग्री। छः बजे छः गुना तीस एक सौ अस्सी डिग्री। सात बजे सात गुना तीस दो सौ दस डिग्री। आठ बजे आठ गुना तीस दो सौ चालीस डिग्री। नौ बजे नौ गुना तीस दो सौ सत्तर डिग्री। इसी तरह से दस बजे ग्यारह बजे। पर देखिएगा यहाँ पर ये जो हमारे Angle हैं तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस, एक सौ पचास, ये एक सौ अस्सी से छोटे हैं, एक सौ अस्सी से छोटे हैं, पर ये हमारा Angle एक सौ अस्सी के इक्वल है।
इसलिए छः बजे छः बजे घंटे और मिनट वाली सुई, घंटे और मिनट वाली सुई ठीक एक दूसरे के अपोजिट होती हैं, अपोजिट होती हैं एक दूसरे के। घंटे और मिनट वाली सुई छः बजे एक दूसरे के विपरीत होती हैं। और यहाँ पर 210 डिग्री Angle बनता है सात बजे, सात बजे बनता है 210 डिग्री Angle, 210, सात बजे ये सुई हमारी सात पर और ये सुई मिनट वाली हमारी बारह पर। 210 डिग्री ये वाला है, बड़े वाला कोण। हमने बताया था कि अगर आंसर हमारा 180 से ज़्यादा आता है तब हम छोटे वाला Angle कैसे निकालेंगे। 210 हमारा बड़े वाला आंसर है, तब हम क्या करेंगे, 360 में से 210 घटा देंगे और हमारा आएगा 150। तब इसका मतलब क्या हुआ कि सात बजे एक Angle बनता है 210 डिग्री का और दूसरा Angle बनता है 150 डिग्री का। ये बात समझ लीजिएगा, अगर एग्जाम में उसने बड़े वाला Angle या परावर्ती कोण नहीं पूछा है, सिंपली ये कहा है कि सात बजे घड़ी की घंटे और मिनट वाली सुई के बीच में कितने डिग्री का कोण होगा, तब हम उसका आंसर देंगे 150। 150, 210 हम उसका आंसर नहीं देंगे, 210 हम उसका आंसर तब देंगे जब उसने पूछा हो परावर्ती कोण या फिर बड़े वाला कोण। ये आसानी से हम निकाल सकते हैं, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे। आपकी समझ में आया होगा। अब कुछ इस तरह की और शॉर्ट चीज़ें हैं जो आसानी से हम आधा सेकंड के अंदर आंसर दे सकते हैं। जैसे कि हमारा टाइम है एक बजकर पाँच मिनट, दो बजकर दस मिनट, तीन बजकर पंद्रह मिनट, चार बजकर बीस मिनट, पाँच बजकर पच्चीस मिनट, छः बजकर तीस मिनट, सात बजकर पैंतीस मिनट, आठ बजकर चालीस मिनट, नौ बजकर पैंतालीस मिनट, दस बजकर पचास मिनट और ग्यारह बजकर पचपन मिनट, ग्यारह बजकर पचपन मिनट। फॉर्मूले की हेल्प से देखिए एक बार फिर इसे समझाते हैं ये क्या है। कोई भी इनमें से उठा लेते हैं। तीन बजकर पंद्रह मिनट, तीन को हम ऐसा का ऐसा ही लिख लेते हैं और पंद्रह का मतलब है कि मिनट वाली सुई हमारी है तीन पर। तीन में से तीन घटाई जीरो, गुना करनी होगी तीस से, तीस से गुना करने पर फिर से जीरो आएगा। मिनट की करते हैं आधी, पंद्रह मिनट की आधी साढ़े सात। अब यहाँ पर जीरो है और ये हमें पता नहीं प्लस का है माइनस का, इसकी ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि जीरो ना प्लस की होती है ना माइनस की होती है, क्योंकि जीरो होती है न्यूट्रल। इसलिए हम इसको जोड़ेंगे हमेशा, साढ़े सात डिग्री का Angle बनेगा, साढ़े सात डिग्री का। तो जीरो वाला जिसमें इन दोनों सुई की पोजीशन, ये दोनों नंबर सेम आते हैं, दोनों नंबर सेम आते हैं, उसमें हमें आसानी से आंसर लिख देना है उसका। कैसे, जितनी भी मिनट होंगी उसके करेंगे आधे, वही हमारा आंसर होगा। ऐसी पोजीशन ग्यारह पोजीशन बनती है एक बजकर पाँच मिनट पर, पाँच के आधे दो दशमलव पाँच, ढाई डिग्री का Angle बनेगा। यहाँ पर दो दस पर दस के आधे पाँच डिग्री का Angle बनेगा, तीन पंद्रह साढ़े सात डिग्री का Angle बनेगा, बीस दस डिग्री का Angle बनेगा, पच्चीस साढ़े बारह डिग्री का Angle बनेगा, तीस पंद्रह डिग्री का Angle बनेगा, पैंतीस पर साढ़े सत्रह, चालीस, बीस, पैंतालीस, साढ़े बाईस, पचास, पच्चीस और पचपन साढ़े सत्ताईस डिग्री। आसानी से हम आंसर दे सकते हैं, जहां पर घंटे और मिनट वाली सुई की पोजीशन को घटाने पर जीरो आंसर आता है। या ये कहिएगा कि पाँच मिनट का मतलब है सुई एक पर, दस मिनट का मतलब है दो पर, एक में से एक जीरो, दो में से दो जीरो। तब ऐसी पोजीशन में मिनट का आधा करते हैं और मिनट का आधा करने पर जो आता है वही हमारा आंसर होता है। ठीक है, देखिएगा ट्रिक आपकी समझ में आसानी से आई होगी। इसमें कुछ भी इस तरह का नहीं है जो समझ में ना आया हो। ट्रिक की हेल्प से हमने सभी तरह के कोण निकालने सीख लिए हैं। एक बार हम इसे फॉर्मूले से बता देते हैं कि फॉर्मूले से देखिए फॉर्मूले से कैसे निकालेंगे। फॉर्मूले से हम इसलिए नहीं निकालते हैं कि कई बार हमारी जो कैलकुलेशन है वो लेंदी हो जाती है, बहुत ज़्यादा बड़ी कैलकुलेशन हो जाती है। जैसे देखिएगा हम टाइम लेते हैं यहाँ पर दो बजकर पैंतीस मिनट, दो बजकर पैंतीस मिनट, दो बजकर पैंतीस मिनट पर हमें Angle निकालना है। एक बार हम इसे देख लेते हैं अपनी ट्रिक से। दो सात घटाइए इसे, पाँच गुना करेंगे तीस से, तीस से गुना करने पर एक सौ पचास, एक सौ पचास ये आया है माइनस का, पैंतीस के आधे साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह घटाइए पाँच दो तीन एक, एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच डिग्री, एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच डिग्री का Angle बनेगा दो बजकर पैंतीस मिनट पर। अब फॉर्मूले से देखिए, फॉर्मूला होगा हमारा, formula thirty H minus eleven by two M. ये घंटे वाली पोजीशन है, ये मिनट वाली पोजीशन है। घंटे वाली पोजीशन हमारी दो पर है, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर थर्टी मल्टीप्लाई बाई टू। ये मोड में रखेंगे हमेशा, क्योंकि आंसर हमारा जो आता है वो हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए, पॉजिटिव आता है। माइनस ग्यारह बटा दो गुना मिनट कितनी है हमारी पैंतीस, थर्टी फाइव मिनट है।
तीस गुना दो साठ माइनस ग्यारह बटे दो, दो से इसे कैंसिल कर लेते हैं, पैंतीस को साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह, साठ माइनस ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह सते सतहत्तर और पाँच होता है हमारा बयासी, हासिल आठ, ग्यारह एकम ग्यारह और आठ उन्नीस, ये बनता है हमारा एक सौ बानवे दशमलव पाँच। एक सौ बानवे दशमलव पाँच में से फिर हमें घटाना होगा साठ, साठ घटाने पर हमारा आएगा एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच डिग्री का Angle बनता है, जो कि सेम है एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच। ये ट्रिक से है और ये फॉर्मूले से है। फॉर्मूले से कैलकुलेशन कभी-कभी लेंथी हो जाती है, इसलिए हम ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं।